एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PRINCE EDUHUB Sikar के इस Prince Civil Service YouTube channel पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो पहले तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर ज़रूर से कर दें। और फिर एक बात आपसे और शेयर करना चाहूँगा कि PRINCE EDUHUB Sikar के द्वारा जो प्रिंस सिविल सर्विस प्रोग्राम चलाया जा रहा है, एकदम अनूठा प्रोग्राम जहां कॉलेज के साथ ही आप सिविल सर्विस की प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप हमारा कॉलेज कैंपस विजिट कर सकते हैं, अन्यथा डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए नंबर पर फोन करके आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी यानी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के करंट के मुद्दों पर हम बात करते रहते हैं सरल भाषा में। और चूंकि आप UPSC, rpsc, RAS, UPPCS, MPPCS के छात्र हैं तो आपको एक बात जान लेनी बहुत आवश्यक है कि इन समस्त परीक्षाओं में जो कंटेंट है, जो मैटर है, वो आपको इतना ज़्यादा मिलता है कि आप कंफ्यूज होने लगते हैं कि क्या पढ़ें और क्या छोड़ें। इस पूरी एक परीक्षा पद्धति में सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वह यह है कि क्या पढ़ना है, इससे ज़्यादा अधिक ज़रूरी है कि क्या हमें छोड़ना है, क्योंकि जानकारियों का जो स्रोत है, जो जानकारियां हैं, उनका कोई अंत नहीं है। बाईसवीं सदी विज्ञान की है तो फिर विज्ञान की जानकारियों का और अंत नहीं है। अब हमें समझना होगा कि ऐसे में कौन सा टॉपिक वह एक हमारे लिए ना सिर्फ अंकों के रूप में बल्कि वह परीक्षा उपयोगी भी होगा, एग्जाम ओरिएंटेड भी होगा, फिर उसको समझते हुए में एक समग्र अध्ययन करना होता है। मेरी आप सबसे एक गुजारिश रहेगी, एक विनती रहेगी एक शिक्षक के रूप में कि यह प्रिंस सिविल सर्विस के माध्यम से आपको सिर्फ वही टॉपिक्स यहाँ टीचर्स द्वारा डिस्कस किए जाते हैं जो बहुत ही ज़्यादा परीक्षा उपयोगी हैं, तो आप फिर उनको समझें। और चूंकि वह एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी या विज्ञान प्रौद्योगिकी मेरी जिम्मेदारी, तो मैं आपको प्रिंस सिविल सर्विस के माध्यम से विश्वास दिलाता हूं कि आप अगर इस चैनल से जुड़े रहेंगे तो आपको परीक्षा में निश्चित रूप से लाभ होगा, इसमें कहीं कोई शक या शंका है नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर इस प्रिंस के इस यूट्यूब चैनल पर सिर्फ वही टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका वह एग्जाम ओरिएंटेशन या एग्जाम ओरिएंटेड एक फैक्चुअल शीट्स में भी और सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी उसका यूज हो। तो आज का टॉपिक वह आप देख पा रहे हैं जैसा कि exotic new particle seen in hadron collider, unearth new secrets of physics. सबसे पहले इसमें शब्द को समझ लेते हैं। शब्द का मतलब होता है विदेशी वैसे, लेकिन आप समझ पाए फिर कि यहां पर इसका मतलब है कि पहले नहीं देखा हुआ, पहले देखा नहीं गया है, कभी नहीं दिखाई दिया, पहली बार ऐसा हुआ है कि वो स्टडी करने के लिए हमें मिला हो। यहां समझने का प्रयास करिएगा, शब्दों से ही पूरा खेल होता है, ध्यान रखिएगा। शब्दों का बहुत बड़ा अपना योगदान है। लिंग्विस्टिक्स साइंस में भी काम करती है। साइंस में आप थ्योरी तो समझेंगे, लेकिन कभी-कभी शब्द से भी काम हो जाता हो जाता है। जरा देख पाए इस चीज को और समझ पाए मैं क्या बताना चाहता हूं। इस शब्द को देखें, और हिंदी माध्यम के छात्र तुरंत समझ जाएंगे। का इसको यहां से तोड़ दीजिए, एक कोशिका यानी एक कोशिका का जीव। देखिए समझ में आ रहा शब्द से ही कि आप क्या कहना चाहते हैं, इसलिए शब्दों पर भी ध्यान दिया करिए, भले ही हम फिर विज्ञान क्यों ना पढ़ रहे हो, क्योंकि हर साइंस एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड रहती है और लिंग्विस्टिक्स भी एक साइंस है, ध्यान रखिएगा इस बात। हेड्रॉन बिल्कुल सामान्य भाषा में समझ लीजिए। आपने इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन पढ़ा होगा, ये रहा एटम, ये रहा आपका मॉलिक्यूल, और ऐसे ये मामला होता है यहाँ बाहर की तरफ, ये हमारा न्यूक्लियस है। तो आप समझ पाए कि हेड्रॉन, तो ये जो पूरा न्यूक्लियस है ये विभिन्न विभिन्न पार्टिकल से मिलके बना होता है। कुछ पार्टिकल्स होते हैं जिनसे मिलके बना होता है, सम्मिलित रूप से उन्हें हम हेड्रॉन कह देते हैं। ग्लूऑन्स की मदद से वो जुड़े रहते हैं, आपस में स्टिक रहते हैं। तो सम्मिलित रूप से जितने पार्टिकल से बना है उसको हेड्रॉन कह देते हैं, सम्मिलित रूप से एक साथ। अब जरा समझ पाए कि वह लार्जेस्ट पार्टिकल एक्सेलरेटर में क्या किया गया, कोलाइड, यहां आप देख पा रहे हैं कोलाइडर, कॉलिजन थ्योरी, टकराव, संघट्यवाद, हिंदी वाले समझ पा रहे होंगे। वही मामला फिर यहां पर कि दो चीजों को आपस में टकराया गया। अब ये दो चीजें कुछ भी हो सकती हैं आपके लिए। अब सामान्य अध्ययन के विद्यार्थी हैं, विशिष्ट अध्ययन के नहीं, इसलिए मेरा प्रयास रहता है कि सामान्य शब्दों में समझाएं, क्योंकि आर्ट्स के छात्र भी इस परीक्षा में बैठते हैं। अब ये कोर फिजिक्स है, अब आर्ट्स के छात्रों को अगर कठिन भाषा में समझा दिया गया तो फिर वह प्रश्न पत्र को सॉल्व करने में असमर्थ हो जाएंगे। तो जरा समझ पाए कोलिजन का मतलब क्या है, किन्हीं भी दो वस्तुओं को आपस में टकराव की दशा पैदा कर दी गई। या आप मानिए कि यदि आप देख पाए ये एक बोर्ड और फिर वह, आप अगर इन चीजों को समझ पाएंगे तो आप देख पाएंगे कि अगर मैं कोलिजन बताना चाहूं आपको, तो अगर आप दो आ, क्रिकेट की बॉल्स ले लें और बहुत तेजी से दो बॉल्स को आपस में मारें, बहुत तेजी से, स्पीड ज्यादा होनी चाहिए, तो that is type of collision. हो सकता है बॉल्स टूटें, बिखर जाएं या उनके पार्टिकल्स बिखर जाएं, तो ये कुछ कुछ वैसा ही, आइए समझते हैं इसको। तो पहले समझ पाएं कि वह physicist at the European Organisation for Nuclear Research, जिसको सर्न भी कहते हैं, इन्होंने 5 जुलाई को ये ऑब्जर्व किया कि तीन नए तरह के particles that had never ever seen before. मैंने कहा exotic का मतलब जो पहले कभी ना देखे गए, had never seen before, shining a light into a subatomic world we don't fully understand. जिस वर्ल्ड को हम पूरी तरह नहीं समझते, जिस दुनिया को भी हम पूरी तरह नहीं समझते, वहां सर्न के साइंटिस्ट, आप देख पाए कि European Organisation for Nuclear Research के जो साइंटिस्ट हैं, उन्होंने 5 जुलाई को यह कहा फिर कि यहां पर हमने तीन नए particles देखे हैं और फिर उन पर आगे बात करेंगे कि वह तीन नए particles कैसे, कि वह ऑब्जर्वेशन क्या है। तो the observation was made using the Large Hadron Collider. आप इसको समझ पाए, देखिए लार्ज हैड्रॉन मैंने बता दिया है, ये जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित एक प्रयोग है। आप में से कुछ लोग छोटे रहे होंगे तो याद नहीं होगा, ये वही प्रयोग है, ये वही पार्टिकल एक्सेलरेटर है जिसमें एक अफवाह फैल गई थी संपूर्ण विश्व में कि वो मशीन चलेगी तो दुनिया खत्म हो जाएगी। ये वही मशीन है लार्ज हैड्रॉन। अभी तक तो दुनिया खत्म नहीं हुई, आगे का पता नहीं, ठीक है, तो वो आप देख लीजिए। ऐसी अफवाहें विज्ञान के बारे में कहीं ना कहीं फैलती रहती हैं समाज में, तो उन पर नहीं जाना है, हमें अपने विषय पर रहना है कि वह स्विट्जरलैंड में यह मशीन और इसका काम क्या, मैंने अभी बताया, दो particles को ये क्या करेगी, कोलाइड कराएगी आपस में। क्यों? ताकि वो टूटे, उनसे कोई नया पार्टिकल तो उसका हम अध्ययन कर पाए, ब्रह्मांड की उत्पत्ति को समझ पाए कि वह किस एक पार्ट से, देखिए गॉड पार्टिकल, इससे जो निकला उसको क्या नाम दिया गया, गॉड पार्टिकल, भगवान। तो अब फिर एक मोटा मोटा इस चीज को आप समझ पाए कि particles को समझना इसलिए आवश्यक है कि वह हमारी ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई इसे हम समझ पाए। और परीक्षा उपयोगी क्या है, तो नाम, जैसा कि मैंने बताया, सर्न का पूरा नाम, डेट बहुत मुश्किल है पूछी जाए क्या, तो exotic new particles, new type of particle कितने, थ्री, लगभग तीन, ठीक। अब आप देखें कि the world's biggest particle accelerator क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा पार्टिकल एक्सेलरेटर है। करता क्या है, it works by accelerating two beams of hadrons. Hadron की दो बीमों को टकरा के देखता है, प्रोटॉन और आयंस होंगे स्पेसिफिकली इसमें। लगभग 27 किलोमीटर का सर्किल पूरा तय किया जाता है एक हेड्रॉन के द्वारा, और नियरली स्पीड ऑफ लाइट पे वो हेड्रॉन कोलाइड होते हैं। नियरली स्पीड ऑफ लाइट शब्द को याद रखिएगा, नियरली, बहुत ध्यान से, क्योंकि प्री में ऐसे ही शब्द समस्या उत्पन्न करते हैं कि वहां लिखा था नियरली, वहां लिख दिया था स्पीड ऑफ लाइट। ध्यान रखिएगा nearly the speed of light.
पर इनको टकराया गया तो फिर तीन नए particles निकले। particles का मतलब निकले होंगे कोई, सिर्फ नाम से मतलब है। और फिर उनका अध्ययन अभी वैज्ञानिक करेंगे तो बताएंगे कि दुनिया के बनने में, वे एक ब्रह्मांड के बनने में वह कैसे फिर वह उपयोगी है। कुछ देख लेते हैं LHC के बारे में। तो the LHC first started on September 10, 2008। Since then it is undergone various alteration until the spring it had been offline for more than 3 years. तीन साल के लिए लगभग या फिर बंद रही, मेंटेनेंस में रही और अपग्रेड करते रहे इसको। उसके बाद extremely sensitive detectors are used to look at what happened in the fractions of a second following that the collision. कि वह सेकंडों में जब वह टकराव की स्थिति होती है तो सेकंड का कैलकुलेशन भी यह मशीन कर लेती है और बताती है कि क्या हुआ होगा। The idea is that high energy collision of particles can temporarily produce rare exotic particles we don't ordinarily see. मतलब आप इसको समझ पाए, सामान्यतः जिन कणों को हम नहीं जानते या नहीं पहचानते, जो फॉरेन particles हैं जिनके बारे में हमें पता ही नहीं है आज तक कि वह ब्रह्मांड में उनका किस प्रकार से योगदान है बनने में, उनको इस मशीन से, इस पार्टिकल एक्सेलरेटर से विभिन्न दो particles हैड्रॉन को कोलाइड करा के इस मशीन के माध्यम से फिर उनको बताने का प्रयास किया जाता है, उन पर अध्ययन किया जाता है और फिर आगे हम देखते हैं कि कैसे वह ब्रह्मांड की उत्पत्ति में इन particles का अपना योगदान रहा होगा। And these rare particles can tell us about some of the most fundamental characteristics of our universe. मैंने कहा ना ब्रह्मांड को जानने का प्रयास है, तो वेयर मास कम्स फ्रॉम, कि ये फिर द्रव्यमान कहाँ से आया, ये डार्क मैटर कहाँ से आया, ये एनर्जीज, डार्क एनर्जीज कहाँ से आई, फोर्स कहाँ से आया, वह ग्रेविटेशनल फोर्स, सारी चीजें वह इसके माध्यम से जानने का प्रयास किया जाता है। तो यह तो सामान्य जानकारी फिर LHC के बारे में हो गई। अब लास्ट वीक क्या हुआ, तो last week scientist switched the accelerator on again, launching beam of particles at higher energy levels than ever before. इसके पहले इतनी एनर्जी पे कभी particles को एक्सेलरेट नहीं किया गया, पहली बार था। The collision, the collision produced three never before seen particles, three never before seen particles, a new kind of, पहली चीज pentaquark, दूसरी चीज न्यू काइंड ऑफ tetraquark और first ever pair of tetraquarks. ये तीन वो नए फॉरेन particles हैं LHC के द्वारा जो पहली बार, और ध्यान रखिएगा पहली बार इतनी एनर्जी पे particles को कोलाइड कराया गया, पहली बार। क्या क्या निकला है, pentaquark, tetraquark और पेयर ऑफ tetraquarks. हमारे लिए इतना ही आवश्यक है। फिर कह रहा हूं विशिष्ट अध्ययन नहीं करना है कि पता चले ले आए न्यूक्लियर फिजिक्स की किताब और लगे पढ़ने और कह रहे हैं मैं पेपर निकालूंगा, आएगा नहीं उसमें से, सिर्फ सामान्य अध्ययन की जानकारी आवश्यक है। नाम क्या है, सर्न क्या है, LHC का पूरा नाम क्या है, कब स्टार्ट हुआ, कहां पे है, क्या मिला, क्यों करते हैं, बस इससे ज्यादा की आपको आवश्यकता नहीं है। अतिरिक्त कंटेंट, अतिरिक्त ज्ञान के बोझ को बढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। हमें सामान्य अध्ययन करना होता है, तो हमें रणनीति बदलनी होगी यदि हमें चयनित होना। मेरा ये प्रयास रहेगा कि वह Prince Civil Service YouTube channel के माध्यम से कि रणनीति भी ठीक हो, ज्ञान में किसी के किसी प्रकार की कमी नहीं होगी, परंतु रणनीति में जो कमी आती है उसकी वजह से कहीं ना कहीं वह एक परीक्षा प्रयोगी दृष्टि से हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं और फिर वह परीक्षा हमारी क्लियर नहीं होती। तो रणनीति ठीक रखिएगा। और सभी बच्चों से मेरा यह आग्रह है, पढ़ते वक्त ये जानने का प्रयास करें कि कितना हमारे लिए आवश्यक है, कितना पढ़ना है, that's it. उससे ज्यादा की आवश्यकता फिर नहीं होती है। अब आप समझें, क्वार्क्स आर क्या है, टाइनी पार्टिकल्स हैं that combine to form hadrons. पहले ही बता दिया ये क्या है, a class of particle that includes the common atomic building blocks. ठीक है, हेड्रॉन के बारे में क्या है, a class of particle that includes the common atomic building blocks known as proton and neutrons. शुरुआत में ही एकदम बता दिया था कि हेड्रॉन क्या होता है, तो बस ध्यान रखें कि हेड्रॉन एक पार्टिकल है, क्लास है पार्टिकल्स की, एटॉमिक्स बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, जैसे प्रोटॉन न्यूट्रॉन है ऐसे ही है, बस एटॉमिक्स क्या है, बिल्डिंग ब्लॉक। हमें कभी दिखे नहीं, पहली बार दिखे तो सम्मिलित रूप से हमने इन्हें हेड्रॉन कह दिया। क्वार्क्स क्या है, तो themselves are joined together via gluons. किसके द्वारा जुड़े रहेंगे, ग्लूऑन्स के द्वारा जुड़े होंगे, which is what enables them to make larger particles. जो इन्हें क्या करता है, बड़े पार्टिकल्स में, क्योंकि ये आपस में चिपके हुए रहेंगे तो फिर ये बड़े पार्टिकल्स में चेंज हो जाएंगे, कन्वर्ट हो जाएंगे। Quarks are bound together by the strong nuclear force, force. ठीक, आपस में कैसे बने हैं, बहुत ही स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। ठीक है, समझ पाए इन चीजों को। One of the four fundamental forces of the universe, जो एक है उन चार मजबूत फोर्सेस में, क्या क्या भाई, वह न्यूक्लियर फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और ग्रेविटी। तो फिर स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स भी उसमें से एक हुआ। उनसे ये ग्लूऑन्स और हेड्रॉन्स आपस में क्या रहेंगे, स्टिक रहेंगे, चिपके रहेंगे। अब इंपॉर्टेंट क्या है तो उसको देख लेते हैं। It is important to identify patterns among different exotic. Exotic का मतलब आपको पता है विदेशी, फिर बाहर का जो पहले कभी नहीं दिखा, exotic hadrons, to be able to verify theoretical predictions and improve our understanding of strong interactions. ठीक है, पहली बात तो ये जो फोर्सेस हैं इनकी हमारी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो पाएगी फिजिक्स में। तो इसके बाद अब ध्यान रखिएगा, इस टॉपिक के बाद अभी पढ़ाने के बाद मैं एक बात बताऊं कि इंप्रूव our understanding हो तो स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शंस के बारे में हमारी अंडरस्टैंडिंग बदलेगी। In particular we do not know how to predict masses.
प्रैक्टिकली हमें नहीं पता है कि हम मास को यानी द्रव्यमान को कैसे फिर वो प्रिडिक्ट करेंगे। Width and quantum numbers of exotic states, ये जो मिल रहे हैं exotic पार्टिकल, इनके क्वांटम नंबर या विड्थ को हम कैसे डिनोट करेंगे, कैसे दिखाएंगे। तो since we are still unable to make precise calculations starting from first principle, कि जो प्रिसाइज कैलकुलेशन से जो नई चीजें हैं जिनके बारे में हमें नहीं पता उनको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो आप समझ पाए, ये जो एक पूरा प्रयोग मैंने अभी आपको बताया कि वह हैड्रॉन था, उसमें तीन नए पार्टिकल खोजे गए हैं, exotic विदेशी हैं, ब्रह्मांड के पार्ट, हो सकता है अब ये फिजिक्स की दशा और दिशा बदल ले, समझ पाए फिर। क्योंकि विज्ञान में क्या है, मैं आपको एक बात बताता हूँ कि विज्ञान कुछ नहीं, एक अच्छा ऑब्जर्वेशन है। तो साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं भाई, उन्होंने पार्टिकल एक्सेलरेटर में दो पार्टिकल्स के टकराव की स्थिति में जो नए पार्टिकल्स निकल रहे हैं, जो वह न्यूक्लियस में बिखराव हो रहा है उसमें जो नए पार्टिकल्स हैं वह उनका अध्ययन कर रहे हैं। फिर उस अध्ययन के दृष्टि पर वो बताएंगे कि किस प्रकार से वह इन चीजों में परिवर्तन आ रहा है और किस प्रकार से वह थ्योरी जो विज्ञान की है वह परिवर्तित होगी। तो हो सकता है फिर भौतिक विज्ञान भी हमारा परिवर्तित हो जाए, लेकिन वह जब होगा होगा। एक सिविल सर्विस एस्पिरेंट के नाते हमारा सिर्फ इतना काम है कि वह सर्न, पीछे देखिएगा सर्न का पूरा नाम, LHC कहाँ है, क्या हुआ, कौन से तीन पार्टिकल खोजेगा, इतना ही। तो मैंने ये एक छोटा सा टॉपिक आपके लिए डिस्कस कर दिया, इंपॉर्टेंट था। और आपने जैसा कि देखा कि डेट याद रखिएगा, अभी इसको बहुत समय नहीं हुआ है, तो अगर आप याद रखेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। वह 5 जुलाई। और इसी के साथ, इस टॉपिक के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं अगले टॉपिक तक के लिए। अगले टॉपिक पर मिलते हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कर दें। और प्रिंस सिविल सर्विस, जैसा कि आपको पता है कि हमारे यहाँ ग्रेजुएशन के साथ ही वह सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन की पूरी व्यवस्था, डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए फ़ोन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। अगले वीडियो में मिलते हैं, फिर किसी नए टॉपिक पर बात करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत बधाई आप सबको और नमस्कार।